अध्याय बारह उस समय यीशू विश्राम के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेलों को भूख लगी सो वे बाले तोड़ तोड़ कर खाने लगे फरीसियों ने ये देख कर यीशू से कहा देख तेरे चेले वो काम कर रहे हैं जो विश्राम के दिन करना उचित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने नहीं पड़ा कि दाउद ने जब वो और उसके साथ ही भूके हुए तो क्या किया वो परमेश्वर के घर में गया और भेंट की रोटियां खाई जिने खाना न तो उसे और ना उसके साथियों को पर केवल याजकों को उचित था या तुमने विवस्ता में नहीं पड़ा कि याजक विश्राम के दिन मंदिर में विश्राम के दिन की विधी को तोडने पर भी निर्दोष ठहरते हैं पर मैं तुम से कहता हूँ, यहां वो है, जो मंदिर से भी बड़ा है। यदि तुम इसका अर्थ जानते कि मैं दया से प्रसन्न हूँ, बलिदान से नहीं, तो तुम निर्दोश को दोशी न ठहराते। मनुष्य का पुत्र तो विश्राम के दिन का भी प्रभू है। वहां से चल कर वो उनकी सभा के घर में आया, और देखो, एक मनुष्य था, जिसका हाथ सूखा हुआ था, और उन्होंने उस पर दोश लगाने के लिए उससे पूछा कि, क्या, सब के दिन चंगा करना उचीत है। उसने उनसे कहा, तुम्में ऐसा कौन है, जिसकी एक ही भेड हो, और वो सब्द के दिन गड़हे में गिर जाए, तो वो उसे पकड़ कर ना निकाले, मनुष्य का मुल्य भेड से कितना बढ़कर है, इसलिए सब्द के दिन भलाई करना उचित है। तब उसने उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा, उसने बढ़ाया, और वो फिर दूसरे हाथ की नाई अच्छा हो गया। भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो, की देखो, ये मेरा सेवक है, जिसे मैंने चुना है, मेरा प्रिय, जिससे मेरा मन प्रसन्न है, मैं अपना आत्मा उस पर डालूंगा, और वो अन्य जातियों को न्याय का समाचार देगा, वो न जगडा करेगा, और न धूम मचाएगा, और न बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा, वो कुछले हुए सरकंडे को न तोडेगा, और धूमा देती हुई बत्ती को न बुझाएगा, जब तक न्याय को प्रबल न कराए, और अन्य जातियां उसके नाम पर आश रखेंगी, तब लोग एक अंधे गुंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी, उसके पास लाए और उसने उसे अच्छा किया, और वो गुंगा बोलने और देखने लगा, इस पर सब लोग चकित होकर कहने लगे, ये क्या दवत के संतान है? परंतु फरीशियों ने कहा, ये उनके मन की बात जानकर उनसे कहा, जिस किसी राज्य में फूट होती है, वो उजड़ जाता है, और कोई नगर या घराना, जिसमें फूट होती है, बनाना रहेगा, और यदि शैतान ही शैतान को निकाले, तो वो अपना ही विरोधी हो गया है, फिर उसका राज्य क्यों कर और यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो तुम्हारे वंश किसकी सहायता से निकालते हैं? इसलिए वे ही तुम्हारा नयाये चुकाएंगे. पर यदि मैं परमेश्वर के आत्मा की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो परमेश्वर का राज्य तुमारे पास आ पहुचा है. कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल कैसे लूट सकता है? जब तक कि पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब वो उसका घर लूट लेगा. जो मेरे साथ नहीं, वो मेरे विरोध में है, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता, वो बिथराता है. इसलिए मैं तुम से कहता हूँ, मनुष्य का सब प्रकार का पाप और निंदा क्षमा की जाएगी, पर आत्मा की निंदा क्षमा न की जाएगी. जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात करेगा, उसका ये अपराद क्षमा किया जाएगा. परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरोध में कुछ कहे, उसका अपराद न तो इस लोक में और न परलोक में क्षमा किया जाएगा. यदि पेड को अच्छा कहो, तो उसके फल को भी अच्छा कहो, या पेड को निकम्मा कहो, तो उसके फल को भी निकम्मा कहो, क्योंकि पेड फल ही से पहचाना जाता है, हे साप के बच्चों, तुम बुरे होकर क्यों कर अच्छी बात कह सकते हो, क्योंकि जो मन में भरा है, वह बाते निकालता है और मैं तुम से कहता हूँ कि जो भी निकम्मी बाते मनुष्य कहेंगे न्याय के दिन एक एक बात का लेखा देंगे क्योंकि तू अपनी बातों के कारण निर्दोश और अपनी बातों ही के कारण दोशी ठहराया जाएगा इस पर कितने शास्त्रियों और फरीसियों ने उससे कहा हे गुरू हम तुसे एक चिन देखना चाहते हैं उसने उत्तर दिया कि इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंटते हैं परन्तु युनुस भविश्य द्वक्ता के चिन को छोड़ कोई और चिन उनको न दिया जाएगा युनुस तीन रात दिन जल जन्तु के पेट में रहा वैसे ही मनुष्य का पुत्र तीन रात दिन प्रिठ्वी के भीतर रहेगा नीनवे के लोग नियाय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएंगे क्योंकि उन्होंने युनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया और देखो यहां वो है जो युनुस से भी बड़ा है दखिन की रानी नियाय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी क्योंकि वो सुलेमान का ज्यान सुनने के लिए पृत्वी की छोड से आई और देखो यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम ढूंटती फिरती है और जब नहीं पाती तब वो कहती है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाऊंगी वो आकर उसे सूना, ज़ाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है और वे उसमें पैट कर वहां वास करती है और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है इस युक के बुरे लोगों की दशा भी ऐसी ही होगी जब वो भीर से बाते कर ही रहा था तो देखो उसकी माता और भाई बाहर खड़े थे और उससे बात करना चाहते थे किसी ने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हैं और तुससे बात करना चाहते हैं ये सुन उसने कहने वाले को उत्तर दिया कौन है मेरी माता और कौन है मेरे भाई और अपने चेलों की और अपना हाथ बढ़ा कर कहा मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई मेरे स्वर्गिय पिता की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहन और माता है